मैं छुप जाऊँ कहीं नजर नहीं आऊँ, बोलो ढूंढोगे कहाँ? बोलो मम्मी, बोलो पापा, ढूंढोगे कहाँ? छुपे जहाँ जहाँ तुझे ढूंढूं वहाँ वहाँ मुझसे छुपेगा कहाँ?
जयाप्रदा अस्सी के दशक की उन पॉपुलर एक्ट्रेसेस में से एक रहीं जिन्होंने बॉलीवुड पर लंबे वक्त तक राज किया था। जयाप्रदा ने अपने डांस और बेमिसाल एक्टिंग से दर्शकों का दिल जीत लिया। लंबे वक्त से वह फिल्मों से दूर हैं और राजनीति में सक्रिय हैं, लेकिन आज भी वह अपनी इम्प्रेसिव पर्सनैलिटी के लिए चर्चित रहती हैं। जयाप्रदा ने अपने बॉलीवुड के सफर में तमाम उतार चढ़ाव देखे, लेकिन उन्होंने लगातार खुद को साबित किया। आज के समय में जयाप्रदा करोड़ों रुपए की मालकिन हैं, लेकिन उनका बचपन बेहद सामान्य तरीके से बीता था। जयाप्रदा आंध्र प्रदेश के एक छोटे से गांव राजमंड्री में तीन अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को पैदा हुई थी। मिडिल क्लास से आने वाली जयाप्रदा बचपन से ही डांस की शौकीन थी। उनकी मां नीलावनी ने डांस के प्रति उनके बढ़ते रुझान को देख उन्हें डांस सीखने के लिए उनकी डांस क्लास शुरू करा दी। जयाप्रदा का असली नाम ललिता रानी है। जयाप्रदा ने सोचा नहीं था कि वह फिल्मों में आएंगी, लेकिन उनके साथ कुछ ऐसा हुआ कि जिससे उनकी जिंदगी पूरी तरह बदल गई। जब जयाप्रदा स्कूल में पढ़ाई करती थी, उस वक्त स्कूल के एक फंक्शन में जयाप्रदा ने एक छोटी सी डांस परफॉर्मेंस दी थी। उस फंक्शन में साउथ की फिल्मों के डायरेक्टर के बी तिलक भी मौजूद थे। वे जया का डांस देखते ही इम्प्रेस हो गए। उन्होंने जया को अपनी फिल्म में तीन मिनट के डांस का ऑफर दे दिया। हालांकि जया ने संकोच की वजह से उस ऑफर के लिए हाँ नहीं कहा, लेकिन परिवार के मनाने के बाद वह इसके लिए तैयार हो गईं। उस वक्त जयाप्रदा की उम्र सिर्फ बारह साल थी और इतनी छोटी सी उम्र में उन्होंने ऐसा डांस किया कि लोग उनके फैन हो गए। इस तीन मिनट के डांस के लिए जयाप्रदा को फीस के तौर पर दस रुपये मिले थे, जो उस समय में बड़ी रकम हुआ करती थी। इसी डांस ने जया की किस्मत बदल दी। निर्देशक के बी तिलक जयाप्रदा के डांस से इतने इम्प्रेस हुए कि उन्होंने अपनी फिल्म का सिर्फ वही हिस्सा तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के दिग्गजों को दिखाया जिसमें जया ने परफॉर्मेंस दी थी। इसके बाद तो जैसे जयाप्रदा के पास बड़ी बड़ी फिल्मों के ऑफर आने लगे और कुछ ही समय में जयाप्रदा सत्तर और अस्सी के दशक की टॉप एक्ट्रेस बन गईं और मेहनताने के तौर लाखों रुपए की फीस लेने लगी। हालांकि जयाप्रदा को बीच बीच में असफलताओं का दौर भी देखना पड़ा, लेकिन कई फिल्मों में उन्हें कामयाबी भी मिली। जयाप्रदा नब्बे के दशक तक काफी पॉपुलर रहीं। जयाप्रदा ने लगभग तीन दशक तक बॉलीवुड में काम किया और इस दौरान उन्होंने लगभग दो सौ फिल्मों में काम किया।
इनमें संजोग, औलाद, स्वर्ग से सुंदर, sharabi, चौराहा, ghar ghar ki kahani जैसी फिल्में शामिल हैं। इन फिल्मों में वह अमिताभ बच्चन, मिथुन चक्रवर्ती, संजय दत्त, ऋषि कपूर और जितेंद्र जैसे इंडस्ट्री के दिग्गजों के साथ नजर आईं। जयाप्रदा ने बॉलीवुड की टॉप एक्ट्रेस रही स्वर्गीय श्रीदेवी के साथ भी एक दर्जन फिल्मों में यादगार भूमिका निभाई। एक दिलचस्प बात यह भी है कि वह सात भारतीय भाषाओं की जानकार हैं और अलग-अलग भाषा की इन फिल्मों में काम भी कर चुकी हैं। जिस समय में जयाप्रदा अपने करियर में टॉप पर थी, तभी उनके घर पर रेड पड़ी। यह उनकी लाइफ का सबसे बुरा फेज था। इसके बाद जयाप्रदा को लंबे वक्त तक नाकामी ही हाथ लगी। इसी समय में प्रोड्यूसर श्रीकांत नाहटा ने उनका साथ दिया। उन्होंने इस दौरान जयाप्रदा की काफी मदद की। जयाप्रदा और श्रीकांत नाहटा के बीच धीरे-धीरे नजदीकियां बढ़ती गईं। दोनों शादी करना चाहते थे, लेकिन मुश्किल ये थी कि नाहटा पहले से शादीशुदा थे और तीन बच्चों के पिता थे। लेकिन जयाप्रदा नाहटा से प्रेम करने लगी थी। उन्हें इस बात से फर्क नहीं पड़ता था कि श्रीकांत शादीशुदा थे। जया ने श्रीकांत से शादी कर ली, लेकिन उन्हें पत्नी का दर्जा नहीं मिल पाया। शादी के तीन दशक बीत जाने के बाद भी जयाप्रदा की अपनी कोई संतान नहीं हुई। इसके बाद उन्होंने अपनी बहन के बेटे सिद्धू को गोद ले लिया। नब्बे के दशक में ही उन्होंने एक्टिंग छोड़कर राजनीति में एंट्री ली।